हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 6 की Worksheet No. 9, जो कि सेकेंड ऑफ अगस्त 2021 की worksheet है और इसका सब्जेक्ट है Mathematics। यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपने टीचर का नाम लिखेंगे। और आज का टॉपिक है टू नो आर नंबर्स। तो चलिए शुरू करते हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ मल्टीप्लिकेशन। देखो यहाँ पे 1 2 3, यहाँ पे 3 कॉलम्स हैं और ये कितनी बार है, 1 2 3 4 5, 5 टाइम्स हैं। तो इसको हम 3 इंटू फाइव लिख सकते हैं। सेम यहाँ पे हम लिख सकते हैं 1 2 3, यहाँ पे 3 बॉक्सेस हैं और ये 1 2 3 4 5, 5 टाइम्स हैं, तो इसको 5 इंटू थ्री लिख सकते हैं। या इसको हम ऐसा भी कह सकते हैं कि ये 1 2 3 4 5, 5 बॉक्सेस हैं और ये 1 2 3, 3 टाइम्स आ रहे हैं, तो इसको 5 इंटू थ्री या फिर 3 इंटू फाइव बोल सकते हैं। पर इनमें डिफरेंस क्या होता है, अगर हम लिखते हैं 3 इंटू फाइव तो इसका मतलब है 5 को हम 3 टाइम्स ऐड कर रहे हैं, और अगर हम 5 इंटू थ्री लिखते हैं तो इसका मतलब है कि हम 3 को 5 टाइम्स ऐड कर रहे हैं, पर दोनों का आंसर सेम ही आएगा जो कि है 15। ये होता है कॉन्सेप्ट ऑफ मल्टीप्लिकेशन। यानी अगर हमें किसी एक नंबर को बहुत टाइम्स ऐड करते जाना है तो उसका सिंपल तरीका होता है कि जितने टाइम उसको ऐड करना है उसी नंबर से उसको मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो यहाँ से हमें क्या समझ में आया कि व्हाट इज़ मल्टीप्लिकेशन। फर्स्ट है रिपीटेड एडिशन। रिपीटेड एडिशन का मतलब है कि कोई एक नंबर बार बार रिपीट हो रहा है और उसी को हम ऐड कर रहे हैं। तो फर्स्ट हो गया रिपीटेड एडिशन। सेकंड है प्रोडक्ट। प्रोडक्ट मतलब दोनों नंबर का मल्टीप्लिकेशन। थर्ड है बाय। तो यहाँ पे अगर मैं कहूँ मल्टीप्लाई फाइव बाय थ्री, तो बाय का मतलब ही यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन भी है। टाइम्स हो सकता है, यानी 5 टाइम्स 3, तो ये भी हो सकता है। और नेक्स्ट है मल्टीप्लाई। तो ये सारे नंबर है मल्टीप्लिकेशन। अब देखिए हम कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स देखते हैं मल्टीप्लिकेशन के बारे में। पहला है if any number is multiplied by 0 then the product is always 0। अगर किसी भी नंबर को आप ले लो, 145 ले लो, इसको 0 से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर हमेशा 0 ही आएगा। सेकंड है the product of any number and 1 is the number itself. अगर दो नंबर का प्रोडक्ट लेते हो जिनमें से एक कोई भी नंबर है, जैसे मान लो 457 ले लो और दूसरा नंबर 1 है, तो 1 से किसी भी नंबर को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर वो नंबर खुद होगा, यानी कि 457 ही आ जाएगा आंसर। थर्ड पार्ट है यहाँ पे to multiply a number by 10, 100, 1000 etcetera we put same number of zeros on the right hand side of the number. जैसे मान लो यहाँ पे एग्जाम्पल है 4 5 6, इसको मल्टीप्लाई किया गया है 100 से, तो आंसर क्या आएगा 4 5 6 तो ऐसे ही रहेगा, साथ में यहाँ पे क्योंकि 100 में 2 जीरोज़ हैं तो यहाँ पे 2 जीरोज़ एक्स्ट्रा आ जाएंगी। ठीक है, सेम ऐसे अगर हम थर्ड वाला देखें ये है सेवन थ्री एट इंटू में थाउजेंड। तो seven three eight answer seven three eight तो ऐसे ही आएगा, पर इसके साथ थ्री ज़ीरोज़ और ऐड हो जाएंगी और ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब हम देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन कह रखा है find the product of one twenty three and three twenty one. Product मतलब मल्टीप्लिकेशन करना है। पहले हम वन को इन तीनों नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये नंबर सेम ही रह जाएंगे, यानी कि थ्री टू और वन ही रह जाएंगे। जैसे ही एक नंबर से हम मल्टीप्लिकेशन ख़त्म करेंगे तो हम सबसे पहले वाले नंबर के नीचे ज़ीरो लगा देंगे और अब हम दूसरे नंबर से मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट करेंगे। तो टू इंटू में थ्री सिक्स, टू इंटू में टू फोर, टू इंटू में वन आ जाएगा टू। दो नंबर ख़त्म हो गए। थ्री थर्ड नंबर से मल्टीप्लिकेशन शुरू करने से पहले अब हम दो ज़ीरो लगाएंगे। अब मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट करेंगे। थ्री इंटू में थ्री आ जाएगा नाइन, थ्री इंटू में टू आ जाएगा सिक्स, थ्री इंटू में वन आ जाएगा थ्री। और अब इन्हें हम ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री, ये आ जाएगा एट, ये आ जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन का फोर तो हम यहाँ लिखेंगे और इस वन को ऊपर लिख देंगे। Six plus two eight plus में वन नाइन और ये आ जाएगा थ्री। तो ये यहाँ पे इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है यहाँ पे, the monthly salary of a man is two thousand six hundred twenty five rupees, what is his annual income. यानी एक मंथ में एक पर्सन इतने अमाउंट अर्न करता है, ये इसकी सैलरी है। तो पूरे साल में, पूरे ईयर में कितनी इनकम होगी, तो एक ईयर में कितने मंथ्स होते हैं, ट्वेल्व मंथ्स होते हैं। तो इस नंबर को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई सेम इसी मेथड से करेंगे जैसे हमने यहाँ किया था, तो आंसर आ जाएगा thirty one thousand five hundred. ठीक है, अब यहाँ पे हमें कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं जो हम सॉल्व करेंगे। इसका नाम है ब्रेन टीजर। फर्स्ट क्वेश्चन है फाइव सिक्सटी टू इंटू में ज़ीरो, और अभी हमने ऊपर पढ़ा है कि किसी भी नंबर को जब ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर ज़ीरो ही आता है। ठीक है, तो इसका आंसर ज़ीरो आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है eight thousand seven hundred and forty one into में वन। अब किस नंबर को अगर हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे, किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर वो नंबर खुद ही आएगा। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा एट सेवन फोर वन। ठीक है, अब हम देखते हैं थर्ड। थर्ड है फाइव फोर सिक्स इंटू में हंड्रेड, तो इसका आंसर क्या आएगा, फाइव फोर सिक्स तो वैसे ही आ जाएगा और हंड्रेड में क्योंकि टू ज़ीरोज़ हैं तो यहाँ पे दो ज़ीरो एक्स्ट्रा लग जाएंगे। ठीक है, अब लास्ट वाला जो क्वेश्चन है यहाँ पे वो है फाइव फोर वन इंटू में थाउजेंड। थाउजेंड में भी वन और फिर ज़ीरो ज़ीरो है तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, फाइव फोर वन, ये तो ऐसे आ जाएगा और इसके बाद थ्री ज़ीरोज़ आ जाएंगी। ठीक है, तो ये इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है find the product of four eight five one and Two fifty four, two five four, इसको हमें मल्टीप्लाई करना है। तो पहले फोर वन जा फोर आ जाएगा, फिर फोर को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी आएगा, तो ज़ीरो यहाँ पे लिखेंगे और इस टू को ऊपर लिख देंगे। अब फोर एट जा थर्टी टू प्लस में टू आ जाएगा थर्टी फोर, फोर को हम नीचे लिखेंगे और इस थ्री को ऊपर लिख देंगे। अब फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस में थ्री आ जाएगा नाइनटीन। फर्स्ट वाला कंप्लीट, जैसे ही फर्स्ट नंबर कंप्लीट तो यहाँ पे आ जाएगा एक ज़ीरो। अब फाइव से मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट करेंगे, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का फाइव तो यहाँ आएगा, जबकि ये टू ऊपर आ जाएगा यहाँ पे एट के ऊपर। अब फाइव एट ज़ा फोर्टी प्लस में टू आ जाएगा फोर्टी टू, और इस टू को हम यहाँ लिखेंगे और इस फोर को हम यहाँ फोर के ऊपर लिख देंगे। अब फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी प्लस में फोर आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब थर्ड नंबर से मल्टीप्लाई करना शुरू करना है, पर उसके पहले हमें दो ज़ीरोज़ लगाने हैं। अब टू वन जा टू, टू फाइव ज़ा टेन, तो टेन का ज़ीरो यहाँ आएगा और वन इसके ऊपर आ जाएगा। अब एट टू जा सिक्सटीन प्लस में वन, सेवनटीन का सेवन आंसर आ जाए, यहाँ पे वन आ जाएगा ऊपर। अब फोर टू ज़ा एट प्लस में वन नाइन, और इसको अब हम ऐड कर देंगे, ये आएगा फोर, ये आ जाएगा फाइव, ये आ जाएगा इलेवन का वन और वन यहाँ पे, और ये आ जाएगा ट्वेल्व का टू यहाँ पे और वन यहाँ पे। और इसको अगर हम ऐड करेंगे तो आ जाएगा सेवन प्लस में four, eleven, twelve and thirteen, thirteen का थ्री हाँ यहाँ पे आ जाएगा वन। और इसको हम क्या बोलेंगे, नाइन प्लस में वन टेन प्लस में टू, तो यानी ट्वेल्व, ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है थर्ड क्वेश्चन। क्वेश्चन है a box contains four eighty packets of biscuits, यानी एक पैकेट में फोर एटी बिस्किट्स हैं। ईच पैकेट हैज़, सॉरी, हमारे पास एक बॉक्स है जिसके अंदर फोर एटी पैकेट्स हैं बिस्किट के, और हर एक पैकेट के अंदर यहाँ पे ट्वेल्व बिस्किट्स हैं। तो अब हमें बताना ये है कि इस बॉक्स में कुल मिलाकर टोटल कितने बिस्किट्स हैं। तो यहाँ पे इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, और क्योंकि काफ़ी इजी है तो आप इसका मल्टीप्लिकेशन करें और फिर आंसर मुझे बता दें, ठीक है। तो I hope आपको ये worksheet अच्छे से समझ में आ गई होगी। Thank you.